ओम साई राम, कैसे हैं आप लोग? आई होप सब ठीक होंगे। आज का वीडियो मैं लेके आई हूँ कि दो साल पहले जब lockdown था तो मैं अपनी बेटी का डिलीवरी करवाने के लिए कैसे घर से हॉस्पिटल पहुँची। और बाकी कहानी भी मैं पहले के वीडियो में बता चुकी हूँ। सीन तो दिखा रही हूँ ये नैनीताल का। अभी मैं अपनी बेटी के बर्थडे मनाने गई थी, उसी का है। लेकिन स्टोरी मैं दो साल पहले के बता रही हूँ कि इतना मुसीबत में मैं घर से हॉस्पिटल कैसे पहुँच पाई, ये भी साईं बाबा का ही कृपा है। तो चलिए मैं बताती हूँ कि मुझे क्या-क्या मुसीबत का सामना करना पड़ा था उन दिनों में। पहले के वीडियो में बता चुकी हूँ कि डॉक्टर भी फ़ोन करके मुझे बुला लिए और कोई हमारे अपने help नहीं कर पाए तो भगवान साईं बाबा ने सर्वेंट के रूप में भी मुझे भेज दिए घर में। आ, लेकिन अब मैं जब डिलीवरी का दिन आ गया तो मैं घर से हॉस्पिटल कैसे पहुँचूँ, ये बहुत बड़ी समस्या थी। तो सुबह मैं चार बजे उठ के मैं तैयार हो गई थी, छः बजे मुझे निकलना था और टीवी के माध्यम से मैं कुछ एंबुलेंस गवर्नमेंट ने जो नंबर दिए हुए थे कि गर्भवती महिला इस एंबुलेंस पे फ़ोन करे तो घर आ जाएगी, मैं वो तैयारी कर चुकी थी। एंबुलेंस उस कॉल सेंटर पे मैं बात कर चुकी थी तो वो लोग यही कहते थे कि जब टाइम आएगा तो आप कॉल करना तो तुरंत आ जाएंगे। लेकिन पता नहीं क्या कन्फ्यूज़न हुआ, वो उन्होंने बोला यूपी के, मैं नोएडा में रहती हूँ, यूपी के हॉस्पिटल में तो आप कहीं भी जा सकती हैं, लेकिन हम दिल्ली के हॉस्पिटल नहीं पहुँचा पाएंगे। और कभी मैं एक बज गया था मुझे बात करते करते, मैं छः बजे से पाँच बजे से मैं ट्राई कर रही थी फ़ोन, कभी कॉल सेंटर वाले कुछ कहते कभी कुछ कहते, यहाँ तक कि पुलिस वाले भी घर पे आ गए जब हमने help मांगी तो, लेकिन उन्होंने बोला हम बाइक से तो छोड़ सकते हैं लेकिन गाड़ी एंबुलेंस दिल्ली नहीं जा पाएगी। हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो गए कि जब गाड़ी नहीं जा पाएगी तो हम लोग जाएंगे कैसे। और इसी सब बीच में हमारे नेबर को भी पता चल गया, हमारे जो अपने थे उनको भी पता चल गया कि हम लोग गाड़ी नहीं मिल रही है और बहुत परेशान हैं। और आपको हैरानी होगी, ये सारा कुछ मैं खुद अकेले कर रही थी। <laughs> मैं उन दिनों में सोच रही थी कि अगर मेरा डिलीवरी ठीक ठाक से हो गया और मैं ज़िंदा रहूँगी तो मैं ये सब कहानी ज़रूर मैं सुनाऊँगी किसी को कि सच में क्या हो रहा था। आ, मतलब मेरे हस्बैंड थोड़ा ये सब में डरते हैं थोड़ा सा ज़्यादा परेशान हो जाते हैं तो वो उतना नहीं help कर पाते हैं। और मैं खुद सुबह से लगी थी चारों तरफ़ जो जो नंबर जो मेरे से बन पाया मैं फ़ोन पे फ़ोन सबको करती थी लेकिन कहीं से रिज़ल्ट कुछ भी नहीं मिला। मेरे रिलेटिव और नेबर सब लोग बस देख रहे थे और उसका रास्ता था, मैं बता देती हूँ, मेरे से पहले भी एम्स में कुछ लेडीज़ लोग अपना डिलीवरी करवाने के लिए गई थी। ये lockdown तो एक महीना से था, उस बीच में कुछ मेरी फ्रेंड लोग का डिलीवरी एम्स में ही हुआ। वो लोग मतलब गाज़ियाबाद से, गुड़गांव से, बदरपुर से, कई अलग अलग जगह से अपनी प्राइवेट गाड़ी लेके जाते थे और एम्स का सारा पेपर और बस वो पेपर दिखाते हुए किसी ने नहीं रोका और वो लोग आराम से जाके अपना डिलीवरी करवा के और उसी गाड़ी से वो लोग वापस आते थे। ये चीज़ मैंने अपने हस्बैंड को बताई थी, लेकिन मेरे हस्बैंड का नेचर भी सेम मेरे जैसा ही है कि अपने से help लिया नहीं जाता मतलब बोला नहीं जाता है, अपने को तो खुद ही लगता है कि भाई इनको ज़रूरत है तो हम help करें। तो अगर मेरे अपने चाहते तो या तो हम लोग को छोड़ के आ सकते थे, ये भी एक रास्ता था। नेबर के जो लोग थे वो भी हमें छोड़ के आ सकते थे। दूसरा रास्ता ये था कि भैया जान से बढ़ के तो गाड़ी भी नहीं होती है, कोई नहीं होता है। मेरे हस्बैंड को भी सुविधा मिल जाती, जैसे कि मैंने बताया डायबिटीज़ बीपी की प्रॉब्लम है और एम्स जैसे हॉस्पिटल में जेंट्स को अंदर जाने नहीं देते थे, बाहर ही भटकना पड़ता था, तो वो गाड़ी में आराम से सो सकते थे। और सबसे बड़ी बात ये है कि मतलब आराम से हम वापस भी आ सकते थे उस गाड़ी से। लेकिन ऐसा ऑफ़र मेरे रिलेटिव ने भी नहीं दिया। नेबर तो खैर दे ही नहीं सकते थे, जो छोड़ नहीं सकते हैं तो वो गाड़ी क्या देंगे। आ, लेकिन मेरे हस्बैंड ने भी कुछ नहीं बोला और ना ही सामने से ये ऑफ़र आया। आ, सच बोल रही हूँ, आप लोग को हैरानी होगी कि जब दूसरे का रिलेटिव का डिलीवरी हुआ था, मेरे हस्बैंड मंदिर से आए थे और मैं बालकनी से आवाज़ दी थी कि आप नीचे ही रहिए, हम लोग को अभी के अभी हॉस्पिटल जाना होगा। और पूरे दिन मेरे हस्बैंड खड़े रहे और सारा काम करवाए थे बिना खाए पिए। वो भी एक इंसान ही है और ऐसे इंसान की बीवी को किसी ने help नहीं किया। मेरे हस्बैंड ना जाने कितने लोगों को <laughs> स्टेशन छोड़े होंगे, पार्टी में लेके गए होंगे।
बहुत, जब से मेरी शादी हुई मैंने देखा वो बहुत लोगों को गाड़ी से तो बहुत help किए हैं, लेकिन जब उनका टाइम आया तो किसी ने एक ने नहीं कहा कि चलो कोई नहीं, जो होगा सो देखा जाएगा गाड़ी लेके चलते हैं या गाड़ी लेके जाओ और वहाँ मतलब आराम से करवा के ले आओ। लेकिन चलिए कोई बात नहीं, बहुत परेशान थी। आ, अब क्या करें, जब एक डेढ़ बज गया तो अचानक फिर मेरे हस्बैंड ने ही बोला कि कोई बात नहीं, सो एक बार प्राइवेट हॉस्पिटल में बात करके देखो, जो भी पैसा लेंगे हम मतलब उनको देंगे। और फिर हमने गूगल से सर्च करके पास के हॉस्पिटल से प्राइवेट एंबुलेंस में फ़ोन किया तो उन्होंने मतलब कुछ लोग तो मना ही कर दिए कि नहीं हम दिल्ली नहीं जाएँगे, लेकिन कुछ लोगों मुँह मांगा ने पैसा मांगे। तो फिर मैं अपने हस्बैंड को बताई तो बोले कोई बात नहीं, अभी पैसा देखोगी कि अभी जाना बहुत ज़रूरी है और लेट बहुत हो चुका था। एम्स का रूल है कि ज़्यादातर सुबह जाइए तो ज़्यादा अच्छे से काम हो जाता है। तो फिर हम लोग फटाफट दो बजे के करीब एंबुलेंस आया, फिर हम लोग उस एंबुलेंस में गए और फिर वहाँ जाके तो जैसे मैंने पहले के वीडियो में भी बताया, एम्स में कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ, बस हमने जो प्राइवेट कमरा लिया हुआ था वो कैंसिल हो गया था, जिसकी वजह से हस्बैंड को पूरे चार दिन जो भी हम रहे बाहर ही भटकना पड़ा। एक सेकंड के लिए भी वो मेरे पास नहीं आए थे और उस मुझे बस उसी सर्वेंट के साथ ही, बच्ची के साथ ही सोचिए रहना पड़ा और सब काम उसी बच्ची ने कर दिया। और बस मुझे बहुत ज़्यादा टेंशन हो रही थी क्योंकि हस्बैंड को नहाना, बाथरूम, मतलब कोई सिस्टम ही नहीं था। हमेशा डर यही लगा रहता था कि ये इतना भयानक corona बीमारी में वो इधर से उधर भटक रहे हैं। बस एक खाने का help मिल गया था क्योंकि जो एम्स वाले हॉस्पिटल वाले जो पेशेंट को खाना देते थे तो वो एक अटेंडेंस को भी देते थे, जिसकी वजह से सब कुछ ठीक हो गया। ओम साई राम।